सुप्रभात बच्चों, आज मैं पुस्तक भाषा संजीवनी के पाठ एक को पढ़ाने जा रही हूँ, जो है हमारी भाषा। बच्चों, आपने तरह तरह के जीव जंतु देखे होंगे। समय समय पर उन्हें आवाज़ें निकालते हुए भी सुना होगा, यानी आपने जीव जंतुओं को आवाज़ें निकालते हुए सुना होगा। चिड़िया चीची करके चहकती है, चिड़िया कैसे चहकती है? चिड़िया करती है ना ची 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 ची। बंदर खी खी करके एक दूसरे से कुछ कहते हैं। बंदर कैसे कहते हैं एक दूसरे से? खी खी। कुत्ता भों भों करके भौंकता है। कुत्ता कैसे भौंकता है? भों भों। और बिल्ली म्याऊं म्याऊं करके कुछ बोलती है। बिल्ली कैसे बोलती है? म्याऊं म्याऊं। क्या आप उनकी बात समझते हैं? क्या आपको उनकी बात समझ आती है? नहीं। हम भी पहले इसी तरह अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाते थे। हम पहले कैसे अपनी बात को एक दूसरे तक पहुंचाते थे? इसी तरह हमने धीरे धीरे सुनकर समझना शुरू किया, यानी पहले हम इसी तरह अपनी बात पहुंचाते, पर धीरे धीरे हमने सुनकर एक दूसरे को समझना शुरू किया और फिर बोलना शुरू किया। आज हम तरह तरह से अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाते हैं। अब देखो, इस प्रकार सभी प्राणी अपने मुख से ध्वनि निकालकर अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाते हैं, यानी कि सभी प्राणी अप, अपने बात को दूसरों तक कैसे पहुंचाते हैं? ध्वनि द्वारा, ठीक है। अब जैसे सुनकर, बोलकर, पढ़कर, लिखकर आपने देखा है कि अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाने के लिए किसी न किसी ध्वनि के संकेत का सहारा लेना पड़ता है, ठीक है। इसलिए अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाने के लिए हम जिस साधन को अपनाते हैं उसे भाषा कहते हैं। यानी भाषा किसे कहते हैं? जिस साधन के द्वारा हम अपने मन की बात को दूसरों तक पहुंचाते हैं उसे भाषा कहते हैं। अब देखिए, भाषा के दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। भाषा के कौन कौन से रूप हैं? मौखिक और लिखित। मौखिक, जब हम बोलकर अपने बात को दूसरे तक पहुंचाते हैं तो उसे भाषा का मौखिक रूप कहते हैं। जब हम बोलकर अपने विचारों को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं तो उसे भाषा का मौखिक रूप कहते हैं। और लिखित रूप किसे कहते हैं? जब हम लिख कर अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं तो उसे भाषा का लिखित रूप कहते हैं। यानी जब हम लिख कर अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाते हैं तो उसे भाषा का लिखित रूप कहते हैं। अब देखिए, भाषा के अन्य रूप। संकेतों के द्वारा भी हम अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचा सकते हैं, यानी कि संकेतों के द्वारा भी हम अपनी विचार को एक दूसरे तक पहुंचा सकते हैं।
क्योंकि सभी बातें केवल संकेत के द्वारा दूसरों तक नहीं पहुंचाई जा सकती, यानी सिर्फ़ संकेतों के यानी इशारों के द्वारा ही हम दूसरे तक बात नहीं पहुँचा सकते। भारत में अनेक भाषाएँ हैं मतलब कई भाषा बोली जाती हैं, जैसे हिंदी है, इंग्लिश है, उर्दू है, फारसी है, पंजाबी है। तो भारत में कई तरह की भाषाएँ बोली जाती हैं और लिखी जाती हैं। भाषा के लिखने के लिए जिन संकेतों का प्रयोग किया जाता है उसे लिपि कहते हैं। यानी भाषा को लिखने के लिए हम जिन संकेतों का प्रयोग करते हैं उसे क्या बोलते हैं? लिपि। अब देखिए कुछ भाषाएँ और उनकी लिपियाँ। हिंदी हिंदी की कौन सी लिपि है? देवनागरी। अंग्रेज़ी की रोमन, उर्दू की फारसी, पंजाबी की गुरमुखी, मलयालम की खरोष्ठी। ठीक है? अब हम पहले सुनते हैं, फिर बोलते हैं, यानी पहले हम सुनते हैं, फिर बोलते हैं, उसके बाद पढ़ना सीखते हैं और अंत में लिखना। पहले सुनते हैं, बोलते हैं, उसके बाद पढ़ना सीखते हैं और अंत में लिखना। अब भाषा का पहला रूप बोली होता है। भाषा का पहला रूप क्या होता है? बोली। अब हिंदी, संस्कृत और मराठी भाषा की लिपि देवनागरी है। देवनागरी है, यानी हिंदी और संस्कृत और मराठी भाषा की लिपि देवनागरी है। प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, यानी हर वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। अब देखो, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो। अब हम जान गए हैं अपनी बात को दूसरों तक पहुँचाने वाले साधन को भाषा कहते हैं, यानी जिस साधन के द्वारा हम अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाते हैं उसे भाषा कहते हैं और उसके लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। अब भाषा को बोलने का सही क्रम क्या है? सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। पहले सुनना, फिर बोलना, पढ़ना और लिखना। प्रत्येक भाषा की अपनी एक लिपि होती है, यानी हर भाषा की अपनी एक लिपि होती है। हिंदी की देवनागरी लिपि है। ठीक है बच्चों, आपको समझ आया ये पाठ? अब मैं आपको एक्सरसाइज समझा देती हूँ। लिपि की आवश्यकता होती है बोलने में, लिखने में, दोनों में, किसी में भी नहीं। तो लिपि की आवश्यकता लिखने में होती है।
हम भाषा सीखते हैं सुनकर और बोलकर, पढ़कर और लिखकर, सुनकर, बोलकर, पढ़कर और लिखकर, केवल देखकर। तो हम भाषा सीखते हैं सुनकर, बोलकर, पढ़कर और लिखकर। अब भाषा लिखने का सही क्रम है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, या पढ़ना, लिखना, सुनना और बोलना, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो भाषा सीखने का सही क्रम है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। अब सोचो और बताओ, रिक्त स्थानों में उचित शब्द भरो। विचारों के आदान प्रदान के साधन को क्या कहते हैं हम? भाषा। भाषा के दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। लिखने के लिए प्रयोग होने वाले संकेतों को क्या कहते हैं? लिपि। अब पढ़िए और लिखिए। बच्चों, आपको ये पढ़ना भी है और लिखना भी है। हरी भरी धरती है इसकी, हरे भरे हैं खेत, कहीं पर बारिश रोज है होती, कहीं पर उड़ता रेत। ऐसा देश हमारा सारी दुनिया से न्यारा। अब ये देखिए, एक सीढ़ी पर भाषाएं लिखी हैं और दूसरी पर लिपियां, उनका सही मिलान कीजिए। आपको भाषाओं का लिपियों से मिलान करना है, ठीक है। और खेल खेल में नोट के ऊपर देवनागरी लिपि में लिखे हुए शब्दों पर आपको गोला लगाना है कि देवनागरी लिपि में जो शब्द लिखे हैं उन पर गोला लगाना है। चलिए बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी।